हेलो गाईज, वेलकम टू अचीव आईएस, मैं नीम इस आईउश मिठी, इस वीडियो में हम तट्रिब्यून के तसफरवरी के तसफरवी 2020 के ओपिनियन पेज के अनलेसिस करेंगे सबसे पहला एडिटोरियर हम जो डिसकस करने जा रहे हैं, वो है लीथल ओटोनॉमस वीपन सिस्टम के बारे में और इंसेक्ट अलाइस के बारे में, इंसेक्ट अलीज, जो कि यूएस का एक प्रोजेक्ट है, दोनों इस दुनिया के लिए, नेशनल सेक्यूरिटी के लिए, खातक बताए जा रहे हैं, चलिए, बिना देरी के शुरू करते हैं, शुरू करने से पहले मैं आपको एब उप पूर पर से बता दू, करोना वाइरस, करोना वाइरस कहा तो यूँ जा रहा है कि वाइल लाइफ के मीट के द्वारा ये निकला है, जो एक्जोटिक जो मार्केट है, वाइल लाइफ मीट वाला जो मार्केट है चाइना में, वहाँ पे लोगों का आना जाना लगा रहता थ तो इस वज़े से वायरस वहां से ट्रांस्मिट हो गया था एक संभावना ये भी बताई जा रही है कि ये जो वायरस है करोनावायरस ये बायलोजिकल वीपर्ण भी हो सकता है या ऐसा कोई वायरस भी हो सकता है जो लीक हुआ है चाइना के लैब में से बायो लैब में से कोई जरूरी नहीं है कि एक्जोटिक सीफूड मार्केट में से ही निकला हो जैसा कि चाइना कह रहा है तो थियोरीज निकल के आ रही है कि वुहान के बायो लैब में से ये निकल सकता है तो एक बहुत बड़ा जो डर अभी लोगों के दिमाग में जो रिशर्चेस के दिमाग में जो निकल के आ रहा है कि आखिर ये जो डिस्कवरीज टेक्नोलोजीज में हो रही है जिस तरीके से हम टेक्नोलोजी एडवांसमेंट कर रहे है क्या ये हमारे लिए घातक नहीं बनती जा रही इसका एक्जामपल हमारे सामने लोज है लोज जिसकी मैं पहली दफ़ा बात की थी लिथल अटर्ममस वीपन सिस्टम ये यूएस का ये बेसिकली एक सिस्टम है जिसको कई कंट्रीज इस पे रिचर्च कर रही है आपने वो पिच्चर देखियोगी टर्मिनेटर तो एक तरीके का रोबोट है जो आपका आर्मी मैन होता है मिलिट्री का जो जवान होता है उसकी तरह काम करेगा दुश्मनों को पहचानेगा और उनको एनिमी को पहचान के उसको मारने का डिसिजन भी ले सकता है अब इस पे उनाइटे नेशन ने भी चिंता जयता ही उनाइटे नेशन ने इस पे गवर्मेंट ग्रूप अफ एक्सपर्ट्स 2016 में कंसिच्चूट किया कि आर इस पे एक बार ये देखो कि पॉलिटिकली ये ऐसे तो जुनेटे नेशन सिक्यूर्टी जनरल ने इसको पॉलिटिकली अनएक्सेप्टेबल और मोरली रिपलसी बताया है और कहा है कि ये इतना बड़ा खत्रा है कि इसके लिए government group of experts constitute किया गया कि आखिर हम इसको हाला कि कई देशों ने कोशिश की एक treaty बनाई जाए जैसे आपके chemical weapon को biological weapon को nuclear weapon को रोकने के लिए जो treaties है वैसे इस system को रोकने के लिए भी treaty बनाई जाए हाला कि ये जो proposal था इसको अपोच किया गया US और रश्या के दोरा क्योंकि वो इस पे काफी ज़्यादा research कर रहे है चाइना भी जो है बिल्कुल देखो चाइना इसके huge pay band के लिए बिल्कुल सहमत है लेकिन वो इसके research and development पे काम करने की सोच रहा है US और रश्या तो बिल्कुल यह पोज हो गए कि इस पे treaty नहीं बननी चाहिए इस पे काम होना चाहिए क्योंकि अब US और रश्या ने इस पे काफी ज़्यादा research कर लिये दोनों आपस में कटर दुश्मन है और यह जो system है यह काफी ज़्यादा घातक भी हो सकता है तो कहा जा रहा है कि लोज जो है यह जो system है यह तयार है बिल्कुल अब आप चिंता का विश्याई है कि एक एक इनसान एक रोबोट कितना भी बड़ा skilled हो कितनी भी इसमें skills हो क्या वो human emotion के साथ match कर सकता है क्या वो ethics की बात कर सकता है क्या वो values की बात कर सकता है human जितनी वो progress इस area में वो कर सकता है बिल्कुल भी नहीं लेकिन जिस तरीके से यह जो lethal autonomous weapon system है जिसको Israel, South Korea, UK भी इस पर develop करने की कोशिश है कर रहा है और ऐसे deadly robotic movements बनाने की कोशिश कर रहे है इससे sadly, unfortunately यह एक conflict का issue बनता जा रहा है दूसरी बात एक दूसरा area जो निकला है conflict के रूप में वो है Insect Elise Insect Elise, US का एक project है US के Defense Advanced Richards Project Agency ने 27 million dollar का 5-4 साल का program निकाला है जिसमें यह कोशिश कर रहा है ऐसे project करने की experiment करने की कि जिसमें यह देख सकते हैं कि जो crop system में जो naturally occurring जो pathogenes होते हैं जैसे आपके crops को बरबाद कौन करते थे जो कीडे माकोडे जो बरबाद करते थे तो इसमें इस project में यह कोशिश की जा रही है कि virus को genetically modify करके Insect को use करके और crops तक transfer कर दिया जाये अब intention तो यह है कि हम किसी तरीके की crops की जो disease है उनको रोग देंगे virus को genetically modify कर देंगे लेकिन मैं आपसे एक बात पूछता हूँ कि intention तो इस पे research करने वाले US की काफी सही है लेकिन आप यह बात बताओ कि nuclear weapon क्यों बनाया गया था nuclear जो था आज जो हमारे आतंगवादी हैं उनके पास cyber security का वो यूज कर रहे है sorry hacking का यूज कर रहे है वो nuclear power का वो यूज कर रहे हैं के missiles वगर है यूज कर रहे हैं जो हमारे आतंगवादी ग्रूप से उनके पास advanced weapon system है तो क्या हम इस intention के साथ इनको develop करने की कोशिश की थी कि ये भी किसी दिन आतंगवादियों के हाथ में चल जाएंगे कभी सोचा था हमने, नहीं intention हमारी सही थी लेकिन इसका fact और implication बहुत गलत हुआ तो इस तरीके से जो lethal autonomous weapon system है और जो insect allies वाला जो project है ये अगर किसी भी गलत हाथों में पढ़ गया तो ये मालो जैसे पाकिस्तान के हाथों में पढ़ गया ये मालो किसी अलगाएदा गुरूप के या किसी आतंगवादी गुरूप के हाथों में पढ़ गया अब ये क्या कर सकता है कि virus को genetically modify करके खतरनाक virus बनाके insect के दोवारा ट्रांस्पोर्ट करवा सकता है दुश्मन देश की crops पे अब दुश्मन देश के जो लोग खाना खाएंगे बिमार हो जाएंगे और बहुत गलत हेल्थ का effect भी पढ़ सकता है ये depend करेगा कि किस तरीके से modify किया गया है वाइरस को genetically तो research and development पे जो ये चाहिना कह रहा है कि इस पर research and development होनी चाहिए मैं ये कहता हूं research and development आप कर भी रहे हो तो क्यूं आखिर इसका फायदा क्या होगा अगर ये गलत हातों में पढ़ गया तो माल लोगर किसी आतंगवादिया किसी दुश्मन देश ने rice मेज की crops पर टेक कर दिया तो लोग क्या खाएंगे intention objective तो सही बता रहे हैं लेकिन बात यही निकलती है कि इसका effect गलत हो सकता है भारत एक member है United Nations का और हमेशा ये conflicts को approach करता हुआ है laws और इंसेक्ट एलीज के लिए अपनको trick track approach अपनानी पड़ेगी सबसे पहली बात तो एक legally enforceable treaty किसे ना किसी तरीके से आई जाए एक बार legally enforceable treaty आई जाए जिसको USA और रशिया पोच कर रहे है और उसके बाद research and development को इस पर बेहन किया जाए क्योंकि research and development करोगे जितना development एक उतने state actor जो आपकी government हो गई एक उतने non state actor जो organizations हो गए ठीक है जो आपकी civilians हो गए उनके हातों में अगर यह चल गया तो बहुत बुरा होने वाला nuclear technology का आप experience देखो ना कि हमारा intention कितनी सही थी कि nuclear energy आएगी nuclear technology बढ़ेगी power बढ़ेगी लेकिन आज nuclear weapons का जो खतरा मौझूद है वो क्यों आया intention तो सही थी हमारी तो इंडिया को यह सब चीज़े ध्यान रखनी पड़ेगी और अपने borders को secure करना पड़ेगा कि कल अगर इसके पड़ोसी चाइना या पाकिस्तान के हाथ में अगर यह lethal system जो बना रहा है लोज, चाइना, lethal automatic weapon system और इंसेक्ट अलीज वाला अगर काम चाइना ने डवलप कर लिया चाइना ने पाकिस्तान को दे दिया तो borders हमारे काफी ज़्यादा खतरे में आ जाएंगे तो इस वज़े से हमको इसकी security प्लस हमको इसको legal treaty लानी ही पड़ेगी यह force हमको diplomacies में लग national security, confidence in this status quo cannot be based on the stated good intentions of nations national security के मामले में जो countries हैं उनकी intention सही हो सकती है लेकिन इस पे confidence हम नहीं जाता सकते हैं पूरी तरीके से की ठीक है बिलकुल जो nations हैं के intention से बिलकुल सही है तो intentions पे नहीं जाना हमेशा effect और implication पे जाना है ठीक है एक article यहां पे आया बैडलेम इन Parliament आपको पता है Parliament के पिछले दिनों काफी ज़्यादा जो वीडियो वायरेल हुई जिसमें लोक सबा में ऐसे scenes देखने को मिले कि जो language थी वो अलप अन-parliamentary थी जिसमें Congress leader राउल गांदी ने भी कुछ ऐसी बाते बोली परहमिष्टन रहेंदर मोदी ने भी कुछ ऐसी बाते बोली जहां से आपती निकल के आई कि जो शब्दों का means cancer आ सकता है तो unparliamentary language, parliamentary privilege, parliamentary privileges के बारे में, breach of parliamentary privileges के बारे में, polity की book में पढ़ते रहिएगा, ठीक है, जरूरी है drugs and remedies in 1954, देखो आपको पता है आजकल कितने एड़साते हैं कि ये क्रीम लगा लो गोरे हो जाओगे, ये लगा लो लंबे हो जाओगे, ये लगा लो आपकी जो है दिमाग तेज हो जाएगा, आपकी हाइड बढ़ जाएगे, आपके दाच चमक जाएगे, आपके बाल advertisements इतनी जादा हैं कि इस लड़की ने ट्राय किया दस दिन में तो ये इसका effect हुआ, मोटे से पतला हो गया, पतले से मोटा हो गया, आइड बढ़ गई, ये सब जो advertisements आते हैं, ये regulate करने की बात अब की गई है, लोग को stricter बनाने की बात की गई है, ये इस पे act हमारा पहले स पहले से था, drugs and magic remedies, objectionable advertisements act 1954 हमारे देश में पहले से था, जिसमें कहा था कि ये जो drugs और जो remedies बताये जाते हैं, एडविटाजमेंट की दवाई ले लो, ये हो जाएगा, ये दवाई ले लो, वे हो जाएगा, जो बिल्कुल चमतकारी कहते हैं, आपने तो कई बार देखा भी ह यूगा train वगेरा में, bus वगेरा में sticker चपे रहते हैं, कि ये बाबा है, और इनके पास जाओ, सब ठीक हो जाएगा, personal affair हो, court का कोई case हो, पैसे कमाने हो, तो इनके पास जाओ, तो ये जो magical properties वाले, जो drugs और remedies बताने वाले, जो जो ड्रक्स और रेमेडीज बताने वाले, जो comment करेंगे, और इसमें कड़ी से कड़ी सजा लाने का प्रवधान करेंगे, क्योंकि ये जरूरी है, आज इस तरीके से social media बढ़ रहा है, internet बढ़ रहा है, हर कोई सुन्दर दिखना चाहता है, likes का जमाना है, followers का जमाना है, हर कोई, और सबसे पहली बात तो insecurity जो फैलती जा र बहुतों के साथ यही होता है, कि वो actors की photo देखते हैं, models की photo देखते हैं, कि जैसे बहुत सरी कमियां उनके अंदर है, जैसे ये actors, ये film stars, ये जो models हैं, तो बल्कुल perfect है, इन में ना कोई दिक्कत है, fair skin है, बल्कुल कोई disability नहीं है, सुन्दर है, तो ये जो चीज है, ये उन लो, magically आपका आप गुरा हो जाओगे, बिमारिया मिट जाएंगी, मोटा बा कम हो जाएगा, और आप जो है, बिल्कुल मजबूत हो जाओगे, height भी बढ़ जाएगी, दिमाग का में तो दिमाग भी बढ़ जाएगा, कई तरह की दवाई आ गई, जितने patients नहीं होतने तो ड माल प्रेक्टिस चल रही है, exploitative माल प्रेक्टिस चल रही है, उस पर कड़ी से कड़ी सजागा, प्रवधान लाके इसको रोका जाए, Consumer Protection Bill 2019 लोग सबाने पास किया, लास्ट जुलाई में, इसमें बात थी कि advertising industry पर थोड़ा, Regulate किया जाए, क्योंकि यह जो manufacturers, service providers, और जो celebrity आपके हैं, जो add करते हैं, कुरकुरे के, chips के, cold drink के, हैं, ऐसी ऐसी चीज़ों के, जो उनको पता है, कि खाने के लिए बहुत गंद हैं, unhealthy हैं, और जिस तरीके से वो promote, चाए वो खुद नहीं खाते हो, लेकिन जिस तरीके से वो promote करते हैं, अगर उन्होंने ऐसी चीज़े promote की, जो health के लिए विर्कुल गलत है, false claims अगर उन्होंने किये, जूटे वादे उन्होंने किये, तो उनको penalty और जेल की सजा भी हो सकती है, चाहे वो ads, print में हो, newspaper में हो, electronic, क्या फिर कोई social media पे हो, e-commerce पे हो, या कोई virtual medium पे हो, तो अब इन जो rules हैं, यह protection bill 2019 आया, 1954 वाले जो rules है, 1954 वाले जो आपके act है, यह भी अगर amend कर दिया जाएगा, rules जो लाए लज जाएंगे, अच्छी बात है कि government किस ना किसी तरीके से, मजबूत करना चाहती है, एक issue जो यहाँ पे निकल के आया था, जो मैं राजसबा TV पे debate देख रहा था, तो उसमें मैंने देखा कि सबसे बड़ा issue यह है कि कानून तो हमारे पास हब चीच के लिए है, जैसे इसमें हम जो कड़ी सजा का प्रवदान है, उसको और कड़ा करने की कोशिश की जा रही है मैं कहता हूँ, सजा कड़ी करने से क्या अपराद रुख जाते हैं, यह मैं आपसे प्रशन पोस्ता हूँ, क्या इसका कोई सबूत है, नहीं, ऐसा नहीं है, कि सजा कड़ी करने से हमें अपराद रुखते हैं, सजा कड़ी हो यह जरूरी नहीं है, कितनी जल्दी मिलती है औ और कितनी effectively मिलती है बिना किसी गलती के बिना किसी बेगुना को सजा की दिये बिना जो कानून ता 1954 में उसमें भी सजा की बात थी लेकिन उसका implementation डंक से नहीं हुआ तो हमको लगा कि गलती सजा में है कि सजा को कड़ी करनी पड़ेगी हाला कि अच्छी चीज़ है अगर सजा हम और सजा बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं और जो है stricter हम करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन अगर हम पहले वाले कानून को डंक से लागू कर देते तो मुझे लगता है कि हम को amendment करने की जुरुद भी नहीं करनी पड़ती और इंड़ेश्ट्री अपने हाप regulate हो जाती तो कोशिश एक challenge अबसे बड़ा ये भी है कि कुछ advertisements कुछ drugs हैसे होते जो वास्तों में intentionally और effectively implication wise बिल्कुल सही होते हैं जो कहते हैं वो पूरा होता है वो कहते हैं कि अगर ये बिमारी का इलाज़ों कर सकते हैं तो कर सकते हैं आखिर इन advertisements की तरब लोग चले क्यों जाते हैं एक तो social media वाला रोल मैंने बताया कि लोग काफी इंसीक्योर है मोडल्स को देखके फिल्म स्टार्स को देखके और बिल्कुल लड़किया खास कर काफी इंसीक्योर हो जाती हैं जब वो फेर स्क्रीन स्कीन देखती है और सब कुछ जो गोरापन जो उनको social media पर नज़र आता है जो सुन्दर ता उनको नज़र आती है तो conventionally अगर आप जाएंगे hospitals में कोई बिमारी का इलाज कराना है हाइट बढ़ा नहीं है या आपको गोरापन लाना है तो आपको hospital में वो इलाज नहीं मिल पाए तो जो health system में उससे assess नहीं होती खास करकी जो middle class families की तो वो इन चीजों की तरफ भांगने की कुशिश करती है एक तो यह सबसे बड़ा challenge दूसरी बात हो सकता है कि advertisements जो बताये गए हैं जो drugs जो बताये गए हैं वो effectively सही हो तो हमारा challenge यह भी है कि इन advertisements को पनिश नहीं किया जाए जो वास्तों में intentionally और implication wise सही हो तो कानून में बदलाव लाने से कुछ नहीं होगा ground level पे कितना implementation होता है उस पे इस सरकार की वावाई होने चाहिए गाईज यह थी हमारी वीडियो आई होब आप सबको समझ में आये होगा थेंक्स वर वाचिंग जय हिंद गोड़ ब्लेस यूओ